Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के साथ हम अप्लाइड मैथ्स सेकंड की ज़बरदस्त शुरुआत करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोग कॉपी और पेन लेकर के बैठिएगा और ध्यान से कंप्लीट लेक्चर को देखिएगा। आपको अप्लाइड मैथ्स सेकंड बहुत ही इजी लगने वाली है। डियर स्टूडेंट्स, आइए आज के इस लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने लिख रखा है अप्लाइड मैथ्स सेकंड, जिसमें आपकी जो फर्स्ट यूनिट है उसका नाम है समाकलन गणित फर्स्ट, इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट। और इस इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट का जो फर्स्ट चैप्टर है, जो चैप्टर फर्स्ट है, उसका नाम है समाकलन अर्थात Integration. आज हम इसी चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे, इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी आप सभी लोगों के लिए होने वाला है, इसलिए ध्यान से चीज़ों को समझते चलेंगे, सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट समझ में आ गई आ जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। आइए डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम लोग ये समझने का प्रयास करेंगे कि समाकलन है क्या, समाकलन किया कैसे जाता है और समाकलन करने पर हमें क्या प्राप्त होता है। जैसा कि अगर आप सभी लोगों ने अपनी बुक को देखा होगा तो स्टार्टिंग के कई चैप्टर्स में आपको समाकलन अर्थात Integration ही करना है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये एक लंबी प्रक्रिया है, लंबी चीज़ें, कई सारी चीज़ें इसके अंतर्गत हमें सीखनी है। धीरे धीरे करके हम सभी लोग सीखते चलेंगे। बहुत ही आसान आप सभी लोगों को लगने वाला है। बस ध्यान से जो जो बातें आप सभी लोगों को बताएंगे उनको ध्यान से सुनते चलिएगा, समझते चलिएगा और कॉपी और पेन लेकर के बैठिएगा, नोट करते चलिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आइए सबसे पहले हम ये समझते हैं कि समाकलन होता क्या है। ठीक है, क्योंकि चैप्टर का नाम है समाकलन, जिसको हम सभी लोग डियर स्टूडेंट्स इंग्लिश में क्या बोलेंगे, Integration, Integration कहते हैं। तो सबसे पहला काम हमारा है कि हम ये जानें समाकलन अर्थात Integration होता क्या है। अगर डियर स्टूडेंट्स एक लाइन में हम जानना चाहें तो एक लाइन में इसको लिखेंगे कि समाकलन, ध्यान देना, समाकलन, समाकलन अवकलन की, ध्यान सुनिएगा हमारी बात को, समाकलन, इसको नोट भी करिएगा, समाकलन अवकलन की विपरीत प्रक्रिया है, विपरीत प्रक्रिया है। ठीक है, ये एक लाइन में हम इसको डिफाइन कर सकते हैं कि समाकलन क्या है, अवकलन की विपरीत प्रक्रिया है। हम यहां लिख सकते हैं इंग्लिश में भी integration, integration is reverse process of, reverse process of differentiation, डिफरेंशिएशन। देखिए डियर स्टूडेंट्स, आप बिल्कुल हड़बड़ाएंगे नहीं, जल्दबाजी नहीं करेंगे, जो बातें मैं आपको बताते चलूंगा ध्यान से समझते चलेंगे तो आपको एक फील आएगा कि what is integration. Then problem को सॉल्व करने में, क्वेश्चन को हल करने में आपको समस्या बिल्कुल नहीं होगी और आप वास्तविकता को भी समझ पाएंगे। देखो आपको ये सिखाया क्या जा रहा है जिससे आगे चल के फ्यूचर में आप इसका एप्लीकेशन समझ सकें, इसका यूज कर सकें अपने इंजीनियरिंग लाइफ में। सो डियर स्टूडेंट्स, ध्यान से समझिएगा। हमने समाकलन को डिफाइन किया कि समाकलन अवकलन की विपरीत प्रक्रिया है, integration is reverse process of differentiation. ये तो यहाँ पर हमने इसकी डेफिनेशन लिख दी। अब हम इसको समझने का प्रयास करते हैं कि इसका मतलब क्या है। आइए थोड़ा सा पीछे की तरफ चलते हैं। अभी आप सभी लोगों ने अप्लाइड मैथ फर्स्ट में अवकलन को डिटेल में पढ़ा है, ध्यान समझिएगा हमारी बात को डियर स्टूडेंट्स। अभी आप सभी लोगों ने अवकलन अर्थात डिफरेंशिएशन को, ध्यान से हमारी बात को सुनिएगा, अवकलन अर्थात डिफरेंशिएशन को डियर स्टूडेंट्स बहुत डिटेल में पढ़ा है। कब? अप्लाइड मैथ फर्स्ट में। चेन रूल ऑफ डिफरेंशिएशन क्या होता है, लॉग लेकर के डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं, सारी चीजें आप सभी लोगों ने सीखा है। आपको एक छोटी सी बात ध्यान दिलाते हैं, डिफरेंशिएशन कैसे करते थे। जैसे डियर स्टूडेंट्स आप लिखते थे d by d x of tan x. अब ये tan x क्या है, हमारा फंक्शन था। इस फंक्शन का d बाई डी एक्स लगने का क्या मतलब, यह एक ऑपरेटर था, इसका मतलब था इस दिए गए फंक्शन का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन अर्थात अवकलन कर रहे हैं। और यहां हम ला करके लिखते थे सेक स्क्वायर x। ये आपको याद है कि tan x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर x होता है। ये जो हमें प्राप्त होता है डियर स्टूडेंट्स, ये जो हमें मिलता है, अगर आपको याद हो तो बताया गया था कि इसको हम सभी लोग क्या कहते हैं, अवकल गुणांक कहते हैं, ठीक है, जिसको इंग्लिश में डिफरेंशियल कोएफिशिएंट कहा जाता था। और इसी को ज्ञात करने की जो प्रक्रिया थी, जो प्रोसेस थी, उसी को अवकलन करना कहते हैं। ध्यान सुनिएगा हमारी बात को, उसी को क्या कहते हैं डियर स्टूडेंट्स, अवकलन करना कहते हैं। ये चीज शायद आपको याद आ रही होगी। इसके अलावा भी आप देख सकते हैं, जैसे आप सभी लोगों ने किया है d by d x of x की पावर फोर, तो x की पावर फोर का डिफरेंशिएशन क्या होगा, फोर एक्स क्यूब। अब ये जो आपको ये मिला ये क्या है, अवकल गुणांक है, ये फंक्शन था, इसका x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया गया है, अवकलन किया गया है, तो ये हमें प्राप्त हुआ है। ऐसे तमाम प्रकार के फंक्शन थे, बहुत सारे फलन थे जिनका हम लोग अवकलन करते थे, अवकलन करने पर उनका अवकल गुणांक हम प्राप्त करते थे। ये शायद आप सभी लोगों को पता होगा। ऐसे बहुत सारे फंक्शन हो सकते हैं, बहुत सारा आप सभी लोगों ने पढ़ा था, जैसे D by d x of sine inverse x आपने पढ़ा था, one upon root over one minus x square इसका अवकलन होता है। तो ये एक फंक्शन है, इसका एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन किया गया तो डिफरेंशियल कोफिशिएंट क्या मिला, one upon root over under root one minus sorry one upon root over one minus x square हमें यहां जाकर के मिल गया। अब ये अवकल गुणांक आपको एक बार याद आ गया होगा। अब आइए हम लोग समाकलन समझते हैं। ये फंक्शन है, d by d x operator है, इसका मतलब है इस फंक्शन का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया जा रहा है और जो प्राप्त होता है उसे हम अवकल गुणांक कहते हैं, ये आपको पता होगा। इसी से जोड़ करके इसको मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं, इसीलिए इतना जोर दे रहा हूं, बातों को ध्यान से समझिएगा। डियर स्टूडेंट्स, जैसे अभी यहां पर बताया गया कि समाकलन अवकलन की विपरीत प्रक्रिया है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है डियर स्टूडेंट, जैसे हमारे पास कोई एक फलन है, इसका अवकल गुणांक ये है, ठीक है, तो किसी अवकल गुणांक का जो पूर्वज है या जो ओरिजिनल फंक्शन है उसको फाइंड करने की जो प्रोसेस होगी उसको Integration कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि सेक स्क्वायर एक्स लिखा गया तो सेक स्क्वायर एक्स किसका डिफरेंशिएशन करने पर आया है, वही इसका क्या हो जाएगा, समाकलन हो जाएगा। जैसे आपको कोई फंक्शन दिया गया एफ एक्स, आपने एफ एक्स का किया डिफरेंशिएशन, क्या किया डियर स्टूडेंट, डिफरेंशिएशन किया, ठीक है, डिफरेंशिएशन किया तो आपको सपोज करो क्या मिल गया, एफ डैश एक्स मिल गया, ठीक है। तो यह रूल ये कहता है कि जब आप एफ डैश एक्स का Integration करोगे डियर स्टूडेंट्स, क्या करोगे, Integration करोगे, तो आपको क्या मिल जाएगा, एफ एक्स मिल जाएगा। समझ में आ रही बात है ना? कहने का मतलब यह है कि जैसे tan x का आपने अवकलन किया तो आपको क्या मिला, सेक स्क्वायर एक्स मिला, तो सेक स्क्वायर एक्स का अगर आप समाकलन करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, tan x मिल जाएगा। इसीलिए कहा गया कि जो हमारा Integration है that is the reverse process of differentiation. समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? क्लियर हो गई बातें? अब जैसा कि ये तो अभी हमने वर्ड में बताया, अब बात ये होती है कि इसको हम नोटेट कैसे करते हैं, इसको हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इसको लिखते कैसे हैं। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब जैसे यहाँ पर लिखा गया तो d बाई डी एक्स क्या दिखा रहा है और ये जो हमें मिलता है वो क्या दिखा रहा है, तो इन सब चीज़ों पर आइए हम लोग चर्चा करते हैं और कुछ नोटेशंस हम लोग यहाँ समझने का प्रयास करेंगे। इन सारी चीज़ों को आप समझ गए होंगे, इनको हम यहाँ से इरेज करते हैं। धीरे धीरे करके हम टॉपिक को समझते चलेंगे डियर स्टूडेंट्स, और सारी बातें आपको 100% समझ में आएंगी और क्वेश्चन भी सॉल्व करने में आपको बहुत मजा आने वाला है, इसलिए ध्यान से चीजों को समझते चलिएगा।
तो आइए हम लोग समझते हैं कि क्या है समाकलन। तो निश्चित रूप से आप बस इतना ध्यान रखिएगा कि जैसे अगर हमारे पास कोई फंक्शन है, इस फंक्शन का हमने अवकलन किया और हमें f डैश क्या मिल गया, x मिल गया। तो इसका मतलब इसको हम लोग कैसे लिखते हैं, d by d x of f x is equal to f dash x लिखते हैं, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि इसका अवकलन करने पर ये आया, तो हमने बताया कि इसका समाकलन करने पर क्या आएगा, ये आएगा। तो इसको हम लिखेंगे कैसे, ये हमें समझना है। तो इसको लिखने के लिए डियर स्टूडेंट्स ये Integration का साइन यूज किया जाता है और यहाँ लिखा जाएगा एफ डैश एक्स और यहाँ लिखा जाएगा डी एक्स और यहाँ आ जाएगा एफ एक्स। अब ध्यान से समझिए हमने क्या नोटेशन यूज किया। हमने आप सभी लोगों को ये समझाया कि अगर हमारे पास कोई फंक्शन है एफ एक्स, इसका डिफ्रेंसिएशन आप सभी लोग करते हैं और आपको मिलता है एफ डैश एक्स। तो ये एफ डैश एक्स जो होता है वो एफ एक्स का अवकल गुणांक ज्ञान कहना, अवकल गुणांक कहलाता है। और ये अवकल गुणांक जिससे आया है इससे उसको फाइंड करने की जो प्रोसेस होती है उसको समाकलन कहते हैं। इससे इसको फाइंड करने का जो नोटेशन होता है उसको हम ऐसे लिखेंगे d by d x of f x is equal to f dash x, और इससे इसको फाइंड करने की जो प्रोसेस होगी उसको हम ऐसे लिखेंगे f dash x d x, इससे लिखेंगे और हमें क्या मिलेगा यहाँ पर, एफ एक्स मिलेगा। बातें समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? क्लियर है? अब आइए थोड़ा सा नोटेशन को हम डिटेल में समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। देखिए ध्यान से, अब जैसे ये लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, एफ एक्स लिखा है, डी एक्स लिखा हुआ है। ये जो आपके सामने दिख रहा है इसके बारे में जो नोटेशन है इसके बारे में कुछ चीजें हमें समझना है। ये जो हमारा डियर स्टूडेंट सिंबल है, ये जो Integration का सिंबल बना हुआ है, ठीक है, Integration का जो सिंबल बना हुआ है ये विकृत रूप है। विकृत का मतलब बिगड़ा हुआ रूप है। किसका रूप है? विकृत रूप है डियर स्टूडेंट्स यस का। And S stand for sum. Sum का मतलब योग होता है। आगे चल के आप सभी लोगों को पढ़ाया जाएगा कि समाकलन योग की सीमा के रूप में, ठीक है। तो इसलिए ये जो हमारा Integration का साइन बना हुआ है ये एस से बना हुआ है। आप जरा इमेजिन करिए कि ये जो एस है, अगर एस को दोनों तरफ पकड़ के ऐसे खींचा जाए, देखिए ध्यान से, जैसे ये एस है एस, इसको यहाँ और यहाँ पकड़ के ऐसे खींचा जाए तो वो कुछ इस तरीके से ही बन जाएगा। तो ये जो सिंबल्स Integration का बनता है ये एस से बना है और एस आया कहाँ से है, सम से लेकर के बनाया गया है। अगर कहीं पर इस तरीके से लिखा गया है इसका मतलब है ये हमारे पास कोई फंक्शन है एफ एक्स, ठीक है, कोई फंक्शन है एफ एक्स जिसका हम x के सापेक्ष क्या कर रहे हैं, Integration कर रहे हैं। ये जो फंक्शन है डियर स्टूडेंट जिसका हम सभी लोग समाकलन करते हैं इसको समाकल्य कहा जाता है। क्या कहा जाता है? समाकल्य, इंटीग्रेंड।
इसको हम लोग क्या कहते हैं, इंटीग्रेंड के नाम से जानते हैं। और इसको पूरी प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद जो रिजल्ट आएगा, जैसे एफ डैश एक्स आएगा, तो इस चीज को जो रिजल्ट हमारा आता है इसे हम डियर स्टूडेंट्स इंटीग्रल कहते हैं। क्या कहते हैं? इंटीग्रल कहते हैं। हिंदी में इसे हम सभी लोग क्या कहते हैं? समाकलन कहते हैं, सॉरी समाकल कहते हैं। इस समाकल को प्राप्त करने की प्रोसेस जो होती है, समाकलन को फाइंड करने की जो प्रक्रिया होती है, उसी प्रक्रिया को डियर स्टूडेंट समाकलन कहा जाता है। जो प्रक्रिया होगी उसे क्या कहा जाएगा? समाकलन कहा जाएगा। I hope आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। जिस फंक्शन का Integration कह-, करते हैं उसे हम समाकल इंटीग्रेंड कहते हैं। ठीक बात समझ में आ रही है। और इसको फाइंड करने की जो प्रोसेस होती है उसको हम समाकलन कर कहते हैं, और जो हमें फाइंड होता है उसे हम इंटीग्रल कहते हैं। जबकि अवकलन में क्या होता था, जिस फंक्शन का हम अवकलन करते थे वो नॉर्मली फंक्शन उसको बोलते थे, और अवकलन करने पर जो मिलता था उसे अवकल गुणांक कहते थे, अर्थात अवकल गुणांक को प्राप्त करने की प्रक्रिया को अवकलन कहते हैं। तो आपके पास समाकलन की दो डेफिनेशंस हैं। पहली डेफिनेशन क्या है? पहली डेफिनेशन क्या है कि समाकलन जो है वो अवकलन की कौन सी प्रक्रिया है, उल्टी प्रक्रिया है, रिवर्स प्रोसेस है। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि समाकल को प्राप्त करने की जो प्रक्रिया होती है, जो प्रोसेस होती है, उसको हम समाकलन कहते हैं। I hope आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। ये इसका नोटेशन है जो आपको ध्यान रखना है। एक विशेष चीज आप सभी लोगों को यहां पर ध्यान रखना है, अगर कहीं केवल ये निशान बना हुआ है, ठीक है, या, या कहीं केवल ऐसे लिखा है, यह दोनों अकेले इनका कोई मतलब नहीं है, इसकी कोई मीनिंग नहीं निकलेगी। जब इस, जब ये यहां पर ऐसे लिख करके लिखा जाएगा तब इसका कोई मतलब निकलेगा। इसका मतलब है कि जी एक्स हमारा कोई इंटीग्रेंड है जिसका हमें, हम एक्स के रिस्पेक्ट में क्या कर रहे हैं, Integration कर रहे हैं। तो I hope dear students आप सभी लोगों को यह समझ में आ गया होगा कि Integration क्या होता है, समाकलन क्या होता है। क्लियर हो गई बातें। क्या समझे आप लोग, किसी फलन का जब अवकलन करते हैं तो हमें कुछ प्राप्त होता है, वो अवकल गुणांक हम कहते हैं। तो वह अवकल गुणांक किससे प्राप्त हुआ है, उसी को प्राप्त करने की जो प्रोसेस है उसी को हम लोग समाकलन कहते हैं। इसीलिए डियर स्टूडेंट्स हमने आपको पहले भी बोला था कि अगर आपको समाकलन बेहतर तरीके से समझना है तो आपको अवकलन आना चाहिए, क्योंकि अभी आप देखेंगे कि समाकलन के स्टार्टिंग के जितने फार्मूले होंगे वो सब Integration, सॉरी, हाँ, अवकलन से ही निकलेंगे। ठीक है, तो आइए कुछ और चीजें हम यहाँ पर धीरे-धीरे करके समझते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि क्या कैसे यहाँ पर होने वाला है। कुछ फार्मूले सीखेंगे। देखो डियर स्टूडेंट्स, देखिए सबसे पहले एक छोटा सा फार्मूला आप देख लीजिए, तब आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आएंगी। फार्मूला क्या है देखिए, जैसे सबसे बेसिक फार्मूला आप लोग पढ़ते थे d by d x of x की पावर n, इसका अवकलन n x की पावर n माइनस वन होता है, सबको पता होगा। तो इसी तरीके से Integration का फार्मूला अगर x की पावर n का हम पढ़ेंगे डियर स्टूडेंट, तो x की power n plus one upon n plus one होता है। लेकिन Integration के सभी फार्मूलों में हमेशा प्लस में c आएगा, ठीक है। किसी का, किसी भी फंक्शन का जब आप Integration करेंगे, जैसे मान लीजिए आप Integration कर रहे हैं किसका, एक्स स्क्वायर का Integration कर रहे हैं, इस फार्मूले के हिसाब से क्या होगा, x की power two plus one upon two plus one आएगा, मतलब x की पावर थ्री बाई थ्री आएगा। तो यहाँ हमेशा प्लस सी जोड़ दिया जाएगा। या और समझो, जैसे अभी आप सभी लोगों को बताया गया कि d by d x of tan x जो होता है, tan x का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है dear student, sec square x होता है। इसका मतलब जब हम सेक स्क्वायर एक्स का Integration करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, tan x मिलेगा। तो tan x लिखने के साथ साथ यहाँ पर c हमेशा ऐड कर दिया जाएगा। मतलब जब हम किसी भी फंक्शन का Integration करते हैं तो Integration के बाद वहां पर हमेशा एक कांस्टेंट c ऐड करा जाता है। ये कांस्टेंट c क्यों ऐड करा जाता है, ये हम सभी लोग यहाँ पर समझने वाले हैं, ठीक है। पहले हम लोग समझेंगे कि ये समाकलन अचर कांस्टेंट ऑफ Integration क्या होता है, फिर धीरे धीरे करके हम लोग सीखेंगे। याद करिए जब आपको अवकलन सिखाया गया था अर्थात डिफ्रेंसिएशन सिखाया गया था, सबसे पहले डिफ्रेंसिएशन क्या होता है बताया गया था, फिर फार्मूले सिखाए गए थे, उन्हीं फार्मूले से हम सभी लोग Integration करना सीखे थे। अभी हम लोग समझेंगे समाकलन अचर कि ये समझ में आ रही होंगी आप सभी लोगों को। अगर लेक्चर आपको समझ में आ रहा है, पसंद आ रहा है, अभी तक आप सभी लोगों ने लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। समाकलन अचर, ठीक है, जिसको हम लोग बोलेंगे Integration कांस्टेंट, Integration कांस्टेंट इसको डियर स्टूडेंट्स हम लोग बोलते हैं। समाकलन अचर क्या होता है ये हम सभी लोग समझते हैं। समाकलन अचर क्या होता है, जब हम किसी भी फंक्शन का समाकलन अर्थात Integration करते हैं तो Integration करने के पश्चात डियर स्टूडेंट्स हम सभी लोग हमेशा उसमें एक कांस्टेंट सी जोड़ देते हैं, उसी को समाकलन अचर, उसी को Integration कांस्टेंट कहा जाता है। अब हमें समझना यह है कि वो हम ऐड क्यों करते हैं, जरा समझिए ध्यान से। जैसे डियर स्टूडेंट सपोज करो आपको पता है d by d x of tan x, tan x का डिफ्रेंसिएशन करोगे क्या आएगा, सेक स्क्वायर एक्स आएगा। अब सेक स्क्वायर एक्स का डियर स्टूडेंट्स अगर हम Integration करेंगे तो हमें tan x मिलेगा। मतलब अगर हम इसका Integration करें तो जिसका डिफ्रेंसिएशन करने पर यह आया था वो हमें मिलना चाहिए। अब होता क्या है कि जैसे अगर हम d by d x of tan x प्लस फाइव का भी डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो कैसे होगा आपको पता है, d by d x of tan x होगा plus d by d x of five होगा, तो इसका तो सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा प्लस में ये जीरो हो जाएगा। अब डियर स्टूडेंट्स ये जो बचा तो सेक स्क्वायर एक्स का जब हम Integration करेंगे तो हम तो केवल tan x ही लिखेंगे ना, लेकिन क्या यहां पर ऐसा भी तो हो सकता था कि sec square x tan x plus five का भी तो डिफ्रेंसिएशन हो सकता है, तो इसका मतलब इसका Integration हमको ये भी आना चाहिए, ये भी होना चाहिए। या आपको ये भी पता है कि अगर हम d by D x आप यहाँ tan x plus ten लिख दें, प्लस टेन लिख दें, तो उस सिचुएशन में भी हमें क्या मिलेगा, सेक स्क्वायर एक्स ही मिलेगा। तो कहीं ना कहीं आपको ये पढ़ाया गया कि अवकल गुणांक का जब Integration करेंगे तो हमें वो प्रीवियस फंक्शन मिलना चाहिए जिसका डिफरेंशिएशन करने पर ही आया है, जबकि नहीं मिल रहा है, हमें हमेशा tan x ही मिल रहा है। इसलिए हमेशा ऐसा हो क्यों रहा है, क्योंकि ये कांस्टेंट था और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या हो जाता है डियर स्टूडेंट, जीरो हो जाता है। इसीलिए यह मान के चला जाता है कि यहाँ पर कोई कांस्टेंट रहा होगा अगर तो वो जीरो हो गया होगा, इसलिए हमेशा से सी यहाँ पर क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। अब अगर वहां पर कोई कांस्टेंट नहीं रहा होगा तो c की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और वहां पर कोई कांस्टेंट रहे होगा तो उसकी पर्टिकुलर वैल्यू वो हो जाएगी, जैसे ये फाइव हो या टेन हो। तो इसको हम ये नहीं कह सकते, क्या ये कह सकते हैं ना, d by d x of tan x plus c का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो सेक स्क्वायर एक्स आएगा। तो चूंकि जब हम किसी फंक्शन का डिफरेंशिएशन करते हैं तो उसमें जो अलग से कांस्टेंट क्वांटिटी होती है वो जीरो हो जाती है और बाद में वो हमें पता नहीं होता, इसलिए Integration के पश्चात हम वहां पर एक कांस्टेंट ऐड कर देते हैं। उसी कांस्टेंट को हम समाकलन अचर अर्थात Integration कांस्टेंट के नाम से जानते हैं। ठीक है, समझ में आ रही बात है। और जिस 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 Integration में हमें ये कांस्टेंट ऐड करना पड़ता है उसे अनिश्चित समाकलन इनडेफिनिट Integration के नाम से जाना जाता है। अभी डेफिनिट और इनडेफिनिट Integration क्या होता है वो चीजें आप सभी लोगों को हम आगे चल के समझाएंगे। I hope इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। Integration क्या है, Integration करने के लिए किस तरह के सिंबल का हम यूज कर सक करते हैं, और ये समाकलन अचर अर्थात इंटीग्रे, इंटीग्र, Integration कांस्टेंट क्या होता है। अब समाकलन पर कुछ प्रमेय हैं, समाकलन पर प्रमेय दो छोटी छोटी हैं, उनको आपको ध्यान रखना है। समाकलन पर प्रमेय, ठीक है, नोट करते चलेंगे डियर स्टूडेंट। समाकलन पर प्रमेय, थ्योरम, थ्योरम ऑन Integration, ठीक है, देखिए क्या है पहली प्रमेय। पहला फर्स्ट, जैसे कोई कांस्टेंट है एफ एक्स है, इसका आप Integration कर रहे हैं तो कांस्टेंट बाहर हो जाएगा, एफ एक्स का Integration किया जाएगा। ऐसा आप लोग डिफ्रेंसिएशन में भी करते थे, जब कोई फंक्शन, जैसे इसका मतलब ये है कि जैसे आप Integration कर रहे हैं फाइव एक्स स्क्वायर का, है ना, तो फाइव एक कांस्टेंट है, इसको बाहर कर लेंगे और एक्स स्क्वायर का क्या करेंगे हम, Integration करेंगे। बात समझ में आ रही है डियर स्टूडेंट्स, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। और देखिए दूसरी चीज ये है कि जैसे अगर हमारे पास कोई फंक्शन है f one x plus minus दूसरा फंक्शन है एफ टू एक्स, ठीक है, इसका Integration लिखा गया है, पूरे का एक साथ हमें दिया गया है, तो इसका Integration हम सभी लोग अलग अलग करेंगे। मतलब एफ वन एक्स का Integration अलग करेंगे, प्लस माइनस लगेगा, एफ टू एक्स का Integration हम लोग अलग अलग करेंगे। मतलब क्या है इसको समझ लीजिए जरा। इसको जैसे समझना ये है कि इसे कहीं लिखा है five x plus dear students क्या लिखा है साइन एक्स, इसका Integration करना है तो क्या होगा, फाइव एक्स का Integration अलग हो जाएगा plus dear student sine x का Integration क्या होगा, अलग हो जाएगा। तो ये जो थ्योरम है जो आप लोग इसको डिफ्रेंसिएशन में भी यूज करते थे और यहाँ पर भी इनको आप सभी लोग यूज करेंगे। अब ये तो हो गए बेसिक बेसिक चीजें हो गई। अब हमें क्या करना है, फार्मूलों को लिखना है, उन्हें याद करना है और फिर फार्मूलों का यूज करते हुए प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो आइए जो Integration के बेसिक फार्मूले हैं उनको हम सभी लोग यहाँ पर लिखते हैं और लिखने के बाद फिर धीरे धीरे करके उनका यूज करते हुए हम प्रॉब्लम को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। ध्यान समझेंगे डियर स्टूडेंट्स। मानक फलनों का समाकलन, यहां लिख लीजिएगा आप हेडिंग, मानक फलनों का समाकलन। एक तरफ डिफरेंशिएशन लिखेंगे और एक तरफ Integration लिखेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। देखो पहला फार्मूला डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि अगर हम x की power n plus one upon n plus one का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो x की पावर n मिलेगा मिलेगा। ध्यान समझ लीजिए सभी लोग, नहीं भरोसा हो रहा है चेक कर लो आकर के। यहाँ देखो ये सामने आएगा, एक कम होगा तो यही तो आएगा, ये मिलेगा। इसलिए आप यहां समझ लो, चूंकि ऐसा होगा इसलिए जब हम इसका Integration करेंगे, इसका x की पावर n का Integration करेंगे तो क्या मिलेगा, x की power n plus one upon n plus one plus c. ये से ये मिलेगा, इससे ये मिला, इससे ये मिलेगा। तो ध्यान रखेंगे x की पावर n का Integration क्या होगा, x की power n plus one upon n plus one plus c. ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए दूसरा, दूसरा फार्मूला पहला, अच्छा एक चीज और ध्यान रखेंगे, दूसरा एक चीज आप ध्यान रखेंगे कि d by d x of any constant जब आप करते थे कांस्टेंट तो क्या आता था, जीरो आता था, ठीक। लेकिन जब आप Integration करेंगे किसी कांस्टेंट का तो वो सी एक्स आएगा, सी एक्स आएगा। क्यों आएगा सी एक्स, वो आपको बताया जाएगा। कांस्टेंट को यहाँ के से दिखा लो क्योंकि डबल सी हो रहा है, तो कांस्टेंट का जीरो आता था, यहाँ पर जो है वो ये आएगा। अभी हम लोग समझ लेते हैं, उसको समझा देते हैं आपको क्यों ऐसा होता है। क्योंकि देखो देखो जैसे d by d x आप x करोगे तो x का डिफ्रेंशिएशन वन आएगा, इसलिए वन का Integration क्या आएगा बोलो, x आएगा। तो जब आपने यहाँ पर k का Integration किया तो k को बाहर कर लिया और बचा कितना वन, तो वन का Integration x तो कितना आ गया, के एक्स आ गया। इसलिए ध्यान रखिएगा कि वन का Integration करेंगे कहीं तो वो कितना आएगा, x आएगा, इसलिए कांस्टेंट का इस तरीके से होगा। मतलब जैसे कहीं फाइव का Integration कर रहे हैं तो ये नॉर्मली क्या हो जाएगा, फाइव एक्स हो जाएगा। समझ गए बात को ना, ठीक है। अब देखिए ऐसे धीरे धीरे करके आप फार्मूलों को समझते चलेंगे और नोट करते चलेंगे। अब दूसरा अगला फार्मूला देखिए, since d by d x of log x आपने पढ़ा है, लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, वन अपान एक्स होता है। इसलिए dear students one upon x का जब आप Integration करेंगे तो log mod of x plus mod इसलिए लगा क्योंकि निगेटिव नंबर का लॉग नहीं लिया जाता है। इसके बाद आप सभी लोगों ने पढ़ा था कि d by d x of e to the power x, e की पावर x का डिफ्रेंसिएशन कितना होता है, e की पावर x होता है, इसलिए e की पावर x का Integration भी कितना होगा, e की पावर x। हमेशा c ऐड करते चलेंगे, क्यों ऐड करते चलेंगे ये मैंने आप सभी लोगों को बताया है, ठीक है। अगला एक और आप लोग पढ़े थे, इसके बाद उस पर आ जाइए, ट्रिग्नोमेट्री पे आ जाइए। D by d x of sine x, sine x का डिफ्रेंसिएशन क्या होता था, कॉस एक्स होता था। तो कॉस एक्स का क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट, साइन एक्स हो जाएगा। कॉस एक्स का जब Integration करेंगे तो कितना हो जाएगा बोलो, साइन एक्स हो जाएगा। समझ रहे हैं बातों को। ऐसे ही d by D x आपने जो है कॉस एक्स पढ़ा था तो क्या पढ़ा था, माइनस साइन एक्स पढ़ा था। तो अगर आप साइन एक्स का Integration करेंगे यहाँ पर तो क्या मिलेगा आपको, माइनस कॉस एक्स मिल जाएगा, प्लस में क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। इन फार्मूलों को आप सभी लोग ऐसे नोट करिए धीरे धीरे कर करके। और आपकी उस आपकी बुक में डियर स्टूडेंट्स ये चार्ट बना हुआ है। जैसे अब इसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे, d by d x of tan x तो क्या होगा, sec square x, sec square x का Integration क्या लिखा जाएगा, टेन एक्स। फिर लिखेंगे यहाँ पर cosec square sorry cot x का माइनस कॉसेक एक्स स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कॉसेक स्क्वायर एक्स का माइनस कॉट एक्स होता है, ठीक है। ऐसे ही सारे फार्मूले हम लोग लिखते चले जाएंगे, इसको नोट करिए। तो आगे के फार्मूलों को हम लोग यहाँ पर लिखते हैं।
फिर उन सारे फार्मूलों का यूज करते हुए हम लोग प्रॉब्लम को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखिए ध्यान से, सारे फार्मूले मैं नहीं लिखने वाला हूं। जैसे आपको पढ़ा है, आपने पढ़ा है d by d x of tan x, है ना, तो tan x का डिफ्रेंसिएशन डियर स्टूडेंट्स क्या होता है बोलो, सेक स्क्वायर एक्स होता है। इसलिए जब हम सेक स्क्वायर एक्स का Integration लिखेंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, tan x हो जाएगा और प्लस में डियर स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, c हो जाएगा। आपने पढ़ा है कि d by d x of क्या, कॉट एक्स जो होता है इसका Integration माइनस में कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है। इसलिए जब हम कॉसेक स्क्वायर एक्स का Integration करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, minus cot x plus c मिलेगा। आपने पढ़ा है कि जो हमारा सेक एक्स होता है डियर स्टूडेंट्स उसका डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, sec x into tan x होता है। इसलिए sec x into tan x का जब हम Integration करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, सेक एक्स प्लस सी मिलेगा। आपने पढ़ा है डियर स्टूडेंट्स कि d by d x of जो हमारा कॉसेक एक्स होता है इसका differentiation minus cosec x into cot x होता है। इसलिए अगर हमें cosec x into cot x का Integration करना पड़ा तो हमें minus cosec x plus c मिलेगा। आपने पढ़ा है कि d by d x of sine inverse x का differentiation one upon root over one minus x square होता है। इसलिए अगर हमें इसका Integration कहीं करना पड़ा तो हमें क्या मिलेगा, sine inverse x plus c मिलेगा। इस तरीके से डियर स्टूडेंट सारे फार्मूले आप सभी लोग लर्न कर सकते हैं। सारे फार्मूलों को हमें यहाँ लिखने की आवश्यकता नहीं है। जितने भी फार्मूले आप सभी लोगों की बुक में दिए गए हैं, कोई भी बुक आपके पास होगी उसमें इस तरीके से फार्मूले लिखे गए होंगे। और अगर आपको डिफ्रेंसिएशन का फार्मूला लर्न है तो Integration का फार्मूला आप सभी लोगों को अपने आप समझ में आ जाएगा, उसमें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। मैंने पूरा समझाने का आप सभी लोगों को प्रयास कर लिया है कि Integration रिवर्स प्रोसेस होती है, क्या होती है, कैसे होता है, क्या समाकल्य होता है, समाकल क्या होता है, समाकलन कैसे किया जाता है, सारी की सारी बातें मैंने आप सभी लोगों को बेहतर तरीके से समझा दिया है। सारी प्रमेय, सारी थ्योरम्स मैंने बता दी है। अब आइए कुछ एग्जाम्पल लेकर के थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे डियर स्टूडेंट्स, उसके बाद फिर आज के इस लेक्चर को समाप्त करेंगे। आपका जो काम है वो जरा ध्यान दे लीजिए। मैंने सारे फार्मूले यहाँ पर नहीं लिखे हैं, आप सभी लोगों के बुक में फार्मूलों का चार्ट बना हुआ है, उन सारे फार्मूलों को आप सभी लोग जरूर से जरूर, ठीक है, जरूर से जरूर लिखेंगे और उसको आप सभी लोग क्या करेंगे, तैयार करेंगे। आइए कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करूं और देखूं कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। जैसे integral of one plus two x लिखा हुआ है, प्लस में डियर स्टूडेंट्स एक्स स्क्वायर लिखा गया है। एक क्वेश्चन ये है जिसे हमें सॉल्व करना है और यूपी डिप्लोमा 2009 में, ठीक है, Board of technical education Uttar Pradesh BTUP के द्वारा 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो कैसे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, आराम सॉल्व करेंगे। थ्योरम लगेगी, अलग अलग INTEGRATION लगेगा, वन का INTEGRATION अलग होगा, टू एक्स का INTEGRATION अलग होगा और एक्स स्क्वायर का INTEGRATION डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, अलग हो जाएगा। अब इसका INTEGRATION क्या होगा, एक्स होगा, प्लस में यहाँ टू बाहर होगा, एक्स बचेगा तब ऐसे होगा, और एक्स स्क्वायर का क्या होगा, एक्स की पावर थ्री बाई थ्री प्लस में अभी सी मत जोड़िए। देखो जब कई सारे इंटीग्रल ऐसे हो रहे होंगे तो केवल एक ही बार INTEGRATION कांस्टेंट ऐड किया जाएगा, बार बार नहीं ऐड किया जाएगा। तो क्या होगा, एक्स और एक्स का कितना हो गया, x square by two, two into x square by two plus x cube by three plus में सी, टू से टू कैंसिल हो गया, क्या बचा, x plus x square plus x की power three by three plus c. और ये डियर स्टूडेंट्स आपका क्या होगा आंसर। इस चीज को हमेशा से ध्यान रखेंगे कि जब हम किसी भी फंक्शन का INTEGRATION करेंगे तो वहां पर समाकलन नियतांक INTEGRATION कांस्टेंट जरूर से जरूर ऐड करेंगे। अगर आप INTEGRATION कांस्टेंट नहीं ऐड करते हैं तो वो क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, आइए कोई और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिससे आपको चीज़ें अच्छे से स्पष्ट होती जाएंगे धीरे धीरे करके। एक क्वेश्चन एकदम इसी तरीके से है, उसको हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं। देखिए सेकेंड है INTEGRATION ऑफ एक्स की power three plus three x square plus three x plus one का INTEGRATION करना है। तो कैसे करेंगे, ये जो है 2010 में पूछा गया। अलग अलग करेंगे इसको हम। देखिए एक्स क्यूब का INTEGRATION अलग हो जाएगा, प्लस थ्री यहाँ बाहर होगा, एक्स स्क्वायर का INTEGRATION अलग होगा, यहाँ थ्री बाहर होगा, एक्स का INTEGRATION अलग होगा, यहाँ वन का INTEGRATION अलग होगा। अब देखिए क्या होगा, एक्स की पावर थ्री का क्या होगा, एक्स की पावर फोर बाई फोर। कौन सा फार्मूला लग रहा है डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर, एक्स की पावर एन का INTEGRATION क्या होता है, एक्स की power n plus one upon n plus one plus c. यही फार्मूला यहाँ पर हम लोग अप्लाई कर रहे हैं। तो प्लस में यहाँ थ्री होगा इंटू एक्स की पावर थ्री बाई थ्री यहाँ हो जाएगा, प्लस थ्री होगा into x square by two होगा और प्लस में क्या हो जाएगा, वन का एक्स हो जाएगा। तो फाइनली क्या मिला, एक्स की power four by four plus three से थ्री कैंसिल हो गया, एक्स की power three plus three x square by two हो गया, प्लस एक्स हो गया, प्लस सी यहाँ पर हम जरूर ऐड करेंगे। जब भी हम किसी फंक्शन का INTEGRATION करेंगे तो INTEGRATION की प्रोसेस जहां पर कंप्लीट होगी, after the process of integration आपको वहां पर कांस्टेंट जरूर से जरूर ऐड करना है। समाकलन नियतांक INTEGRATION कांस्टेंट क्यों ऐड किया जाता है ये मैं आप सभी लोगों के साथ अच्छे से डिस्कस कर चुका हूं। ठीक है, अभी अभी डिस्कस कर चुका हूं। आइए कोई और क्वेश्चन देखते हैं। धीरे धीरे करके चीजें आप सभी लोगों को समझ में आएंगी, बेहतर तरीके से समझ में आएंगी। ठीक है, ध्यान समझ चलिए बस।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे लिखा है इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर सॉरी एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस फोर। अब देखो डियर स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन में प्रोडक्ट रूल अभी आगे चल के आपको सिखाया जाएगा। जैसे डिफरेंशिएशन में प्रोडक्ट रूल होता है वैसे इसमें भी होता है, उसको इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स कहा जाता है। लेकिन यहाँ प्रोडक्ट रूल अभी नहीं लगाना। इसको कैसे सॉल्व करना, दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना। देखो ध्यान से कैसे, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, एक्स स्क्वायर होगा, इसको इसके साथ करो माइनस फोर एक्स होगा, प्लस में कितना होगा थ्री एक्स होगा और माइनस में ट्वेल्व होगा। ठीक है, पूरे का इंटीग्रेशन हो जाएगा। सॉल्व करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस में यहाँ एक्स आएगा, माइनस में ट्वेल्व आएगा। अब अलग अलग कर लो इसको, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन अलग होगा, एक्स का इंटीग्रेशन अलग होगा, माइनस ट्वेल्व बाहर होके यहाँ वन का इंटीग्रेशन बन जाएगा। बातें समझ में आ रही होंगी। एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन एक्स की पावर थ्री बाई थ्री होगा और इसका एक्स स्क्वायर बाई टू होगा, माइनस में ट्वेल्व, वन का इंटीग्रेशन एक्स होगा, प्लस में डियर स्टूडेंट्स क्या आ जाएगा, सी हो जाएगा। इस तरीके से ये आप सभी लोगों को इसका क्या मिल जाएगा, इंटीग्रेशन मिल जाएगा। ठीक है ना। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हम सभी लोगों को यहाँ पर सॉल्व करना है। लेकिन अभी आज के इस लेक्चर में मैंने आप सभी लोगों को इनके बेसिक कंसेप्ट को बताने का प्रयास किया है। बेसिक चीज़ें आप सभी लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गई होंगी। इंटीग्रेशन करने के लिए आपको पहले फार्मूले लर्न होने चाहिए। तो आज के इस लेक्चर में मैंने आप सभी लोगों को शायद ये सिखा दिया है कि इंटीग्रेशन क्या होता है, इंटीग्रेशन कांस्टेंट क्या होता है, ठीक है ना, इंटीग्रेशन कैसे किया जाता है, कौन सा सिंबल यूज होता है। कुछ छोटे छोटे एग्जाम्पल भी मैंने लेकर के आप सभी लोगों के साथ डिस्कस कर लिया है। तो जो मूल है इंटीग्रेशन का, आई होप वो मैं आपको समझा चुका हूँ। आज का आपका काम इतना है कि जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं उनको अप, अपनी रफ सॉरी फेयर कॉपी में जो मैंने मैंने आपको बनाने के लिए कहा है उसमें से अच्छे से नोट कर लीजिए और सारे फार्मूले को उसमें आप लोग नोट कर लीजिए। और सारे फार्मूलों को नोट करने के बाद उसके बाद तब आप एक्सरसाइज कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करिएगा। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम जितने भी इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको आपको सॉल्व करा देंगे और पहला चैप्टर आप सभी लोगों को कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ आगे बढ़ेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर अगर आप सभी लोगों ने कंप्लीट देखा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप सभी लोगों को ये लेक्चर कैसा लगा, कितना आप सभी लोगों को समझ में आया है। अगर आप सभी लोग इस तरह का कॉम्प्लीमेंट देते हैं तो मेरे लिए भी अच्छा होता है आप सभी लोगों को समझाना। अपने दोस्तों के साथ लेक्चर को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिएगा जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। ऐसा नहीं है मैं अप्लाइड मैथ्स सेकंड पहली बार नहीं पढ़ा रहा हूँ, उसके पहले भी पढ़ा चुका हूँ। आप सभी लोग देखेंगे तो पुराने लेक्चर भी पढ़े हुए हैं, लेकिन मैं फिर से नई क्लास स्टार्ट किया हूँ जिससे हमारे जो नए बच्चे हैं वो नए सिरे से इसको पढ़ सकें और उसमें कुछ और नई चीज़ें हम ऐड कर सकें, इसलिए ऐसा कर रहे हैं। और आप सभी लोग कॉपी और पेन लेकर के बैठे थे, आज की क्लास का एक्सपीरियंस आप सभी लोगों का कैसा रहा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।